आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is fruit of mango is dash developing from dash comma dash ovaries are dash. तो क्वेश्चन में एक सेंटेंस दिया गया है मैंगो के बारे में जहाँ पर बहुत ब्लैंक्स है पी क्यू आर एस और इस ब्लैंक्स को हमें फिल करना है। तो बात हुई है मैंगो फ्रूट के बारे में। तो मैंगो फ्रूट के बारे में थोड़ा जानते हैं। तो मैंगो फ्रूट जो है वो उसे ड्रूप कहते हैं। ड्रूप क्यों कहते हैं? ये एक फ्लैशी फ्रूट है विथ सिंगल सीड। तो यहाँ पर एक एक्सोकार्प है, मतलब जो लेदरी स्किन लेयर है उसका कवर है मैंगो का, वो एक्सोकार्प है और उसके अंदर एक मीसोकार्प है, फ्लैशी मीसोकार्प। ये जो एक्चुअल मैंगो का फ्रूट होता है वो मीसोकार्प है और उसके अंदर एक एंडोकार्प है, दैट इज नथिंग बट जो उसका हार्ड सीड है वो एंडोकार्प है और इस टाइप के फ्रूट को ड्रूप बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो मैंगो है उसका फ्लावर मोनोकार्पलरी है, मतलब उसके फ्लावर में एक सिंगल कार्पल होता है। फीमेल गैमेटोफाइट जो है बेयर करता है पिस्टिल या कार्पल, वो सिंगल है। और उसके बाद उसका ओवरी जो है वो सुपीरियर ओवरी है। सुपीरियर ओवरी मतलब ये जो ओवरी का पोजीशन है वो ये सेपल्स, पेटल्स और फ्लावर के जो स्टेमन्स है उसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं, या सेपल्स, पेटल्स और स्टेमन्स जो है वो ओवरी के नीचे अटैच हुए हैं। तो ऐसा होगा, अगर ये ओवरी है यहाँ पर, जो सेपल्स है ओवरी के नीचे है और पेटल्स भी ओवरी के नीचे है और ये जो स्टेमन्स है वो भी ओवरी के नीचे है। तो उस सेंटेंस को हम ऐसा फिल कर सकते हैं कि मैंगो इज अ ड्रूप, मतलब मैंगो फ्रूट है जो ड्रूप है, तो पी हुआ ड्रूप। और डेवलपिंग फ्रॉम, वो किससे डेवलप होता है? एक मोनोकार्पेलरी, मोनोकार्पेलरी ओवरी से या पिस्टिल से। एंड वो ओवरी जो है सुपीरियर ओवरी है, तो मोनोकार्पेलरी क्यों हुआ? सुपीरियर ओवरी, वो आर हो सकता है। And R are they are single seeded, ये हो सकता है एस। चलिए देखते हैं कि ये ऑप्शन है या नहीं।
ऑप्शन ए है पी नट, मतलब mango is a nut, वो बिल्कुल गलत है। mango नट नहीं है, नट होते हैं जो सीड है उस वो हार्ड कवरिंग होते हैं सीड और उसके अंदर एक फ्लैशी लेयर होता है जिसे हम खा सकते हैं, फॉर एग्जांपल कोकोनट। तो mango एक नट नहीं है, तो ऑप्शन ए गलत हुआ। ऑप्शन बी को देखते हैं, इज अ ड्रूप, ये तो सही है। और उसके बाद है मोनोकार्पिलरी, ये भी सही है, अभी हमने डिस्कस किया मोनो mango जो है वो उसमें मोनोकार्पिलरी पिस्टल प्रेजेंट होते हैं उसके फ्लावर में। और उसके बाद है इंफीरियर ovaries, तो ये इंफीरियर ovaries नहीं है। इंफीरियर ovaries मतलब जो ओवरी है वो उसके अबोव प्रेजेंट होते हैं, ये जो स्टेमन है, स्टेमन, पेटल्स और ये जो सेपल्स जो है वो ओवरी के ऊपर प्रेजेंट है, और इस टाइप की ovaries को इंफीरियर ओवरी बोलते हैं। ये पार्ट गलत है, तो ऑप्शन बी गलत हो गए क्योंकि आर मैच नहीं हुआ। इसके बाद है ऑप्शन सी देखते हैं, पी नट, ये भी गलत है क्योंकि mango नट नहीं है बल्कि ड्रूप है। ऑप्शन डी को देखते हैं, पी ड्रूप, ये सही है। क्यू मोनोकार्पेलरी, mango एक मोनोकार्पेलरी है। और सुपीरियर ओवरी, ये भी सही है। और लास्ट में बोल रहे हैं कि वन सीड, वन सीडेड, ये भी सही है क्योंकि mango में सिर्फ एक सीड होता है। तो ऑप्शन डी हुआ हमारा right answer. Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।